Hello friends, welcome back to my channel Didi ye kaise karu में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। फ्रेंड्स आज मैं कुछ ऐसे टिप्स बताने वाली हूँ जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा कि ऐसा भी हो सकता है। तो चलिए विदाउट टाइम वेस्ट किए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला टिप्स है मेरा इस तरह से मोबाइल को लेकर। फ्रेंड्स अक्सर क्या होता है कि जब भी हम कहीं ऐसी जगह रहते हैं जहाँ हमें मोबाइल स्टैंड करना होता है या खिड़की होता है या कुछ भी होता है और हम वहाँ अपने मोबाइल को स्टैंड नहीं कर पाते हैं, तो आपको लेना है इस तरीके से रबड़। और आप देख सकते हैं मैं इसे कैसे फंसा रही हूँ इस तरीके से। अब जैसे एक रबड़ को पकड़ के और दूसरे में इस तरीके से आप अंदर की तरफ डाल लीजिए। कुछ इस तरीके से डाल के हम उसको बैंड कर देंगे, मतलब कि अच्छे से वो एक गांठ बन जाएगी, ठीक है। अब इसका यूज हम कैसे करेंगे चलिए मैं आपको वो बता देती हूँ। तो आप इस तरीके से मोबाइल को कहीं भी हैंग कर सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से। और अगर आप इस तरीके से करेंगे ना तो जो सामने वाला इंसान अगर देखेगा ना इस तरीके से तो सोचेगा ना कि वाह क्या आपने दिमाग लगा लिया। देखिए इस तरीके से आपके पास एक बोतल है ना, वहाँ पे भी आप इसको स्टैंड कर सकते हैं बहुत ही अच्छे से किसी भी चीज़ में, और सामने से रख के अपने मोबाइल को यूज कर सकते हैं। कोई मूवी देखना हो या कुछ भी देखना हो तो इस तरीके से आप देख सकते हैं। देखने में बड़ी प्यारा लग रहा है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये टिप्स अच्छी लगी हो। चलिए बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स अगला टिप्स है मेरा इस तरह से, जब हम साबुन रखते हैं, साबुन वाली साबुनदानी जो होती है ना उसमें हम इस तरीके से रखते हैं ना, तो क्या होता है ना कि वो गीली हो जाती है क्योंकि पानी उसका अच्छे से निकलता नहीं है और साबुन का जो ये हाल हो जाता है, हलवा बन जाता है। तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, तो उस केस में भी आप रबड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। आज मैं रबड़ के ही इतने सारे आपको टिप्स बताएँगी जिसके बारे में ना आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं मेरा ये गोल है ना तो थोड़ा दिक्कत हो रही है। आपके पास स्क्वायर शेप में होगा तो भी बहुत अच्छे से ये रबड़ लग जाएगा। अब इस पर आप ना साबुन यूज करने के बाद रखिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, बिल्कुल नहीं गलेगा क्योंकि सारा पानी वो नीचे हो जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि ये टिप्स आपको अच्छी लगी हो। बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स अगला टिप्स है मेरा इस तरह से पेंसिल को लेकर, आईलाइनर हुआ, लिप लाइनर हुआ, इस तरीके से काजल हुआ, जो भी हमारे पास इस तरीके से पेंसिल होती है ना, चाहे वो किसी चीज़ की भी हो, तो हम उसे जब पर्स में भी रखते हैं ना तो भी हमें ढूंढनी पड़ती है कौन सी पेंसिल कहाँ गई है। तो उस केस में आप इस रबड़ का इस्तेमाल करिए, इस टिप्स का यूज करिए, बहुत ही अच्छी टिप्स है। इस तरीके से ये आपके काम को बहुत ही आसान बना देगा। देखिए इस तरीके से आप निकालिए और इसको यूज करिए और फिर उसके बाद आपको वापस उसी में ले जाके रख दीजिए। आपको एक एक चीज़ बार बार ढूंढनी नहीं पड़ेगी। तो बहुत ही आसान सी टिप्स है और कमाल की भी, तो एक बार इस्तेमाल आप इसे ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स अगला टिप्स है मेरा इस तरह से लिखने को लेकर। अक्सर जिसके घर में छोटे बच्चे होते हैं उन्हें पेंसिल पकड़ाना या उन्हें लिखना सिखाना बहुत ही दिक्कत होता है, क्योंकि पेन जो पकड़ते हैं बच्चे पेंसिल ना तो उंगलियां जो है ना भागने लगती हैं। उस केस में ना आप इस टिप्स को आजमा सकते हैं, बहुत ही आसान सी और कमाल की टिप्स है।
आप देख सकते हैं कि मैंने इसको कैसे लगाया है और इस तरीके से बहुत ही अच्छी ग्रिप बनती है। बच्चे की जो उंगलियां हैं ना इधर उधर नहीं भागेंगे। मैं आपको एक बार और करके दिखा देती हूँ। देखिए बहुत ही आसान है, आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। और अभी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स अगला टिप्स है मेरा इस तरह से चूड़ियों को लेकर। अक्सर चूड़ियाँ क्या होती है, हम वियर करते हैं पार्टी में या घर पे भी। बहुत लेडीज़ होती हैं जो चूड़ियाँ हमेशा ही पहनती हैं, या हम कहीं शादी पार्टी में गए हैं या हमारे घर में ही कोई फंक्शन होता है तो हम चूड़ियों को वियर करते हैं, लेकिन कुछ इस तरीके से। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, हमारे हाथ में अगर इतनी सारी चूड़ियाँ हैं और हमें कुछ काम करना हो, हमारे घर में फंक्शन होता है तो हमें काम तो करना ही पड़ता है। तो उस केस में आप क्या करें कि हमारी चूड़ियाँ भी ख़राब ना हो, हमारा काम भी हो जाए। तो उस केस में आप इस टिप्स को अपना सकते हैं। इस तरीके से रबर बैंड लेना है और अपने हाथों में कुछ इस तरीके से पहन लेना है। अब देखिए सारी जो चूड़ियाँ हैं ना ऊपर की तरफ आ गई हैं और नीचे आपका हाथ बिल्कुल खाली हो गया है, फ्री हो गया है। तो आप काम को अच्छे से कर पाएंगे और आपकी चूड़ियाँ भी नहीं ख़राब होंगी। तो उम्मीद करती हूँ कि ये टिप्स भी आपको अच्छी लगी हो। चलिए बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। क्या आपने कभी रबड़ से भिंडी को काटा है? नहीं काटा है तो चौंक गए ना, चलिए बताती हूँ। फिर अक्सर क्या होता है, भिंडी तो हम सब खाते हैं, भिंडी लाते हैं, लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत तब आती है जब इसको काटना पड़ता है, क्योंकि जो भिंडी सब्जी होती है ना वो उसमें टाइम बहुत ज़्यादा लगता है काटने छाटने में। तो उस केस में आपको बहुत ही आसान से टिप्स बताने वाली हूँ, जिससे अपनी भिंडी को ना जितना टाइम लगाते हैं ना, मतलब कि आपका काम मैं बहुत आसान करने वाली हूँ। देखिए इस तरीके से भिंडी को एक, एक लाइन बाई लाइन लगा लेना है। इस तरीके से रबड़ लगा लीजिए। देखिए भिंडी को ना कितनी आसानी से आप सारी भिंडी को एक साथ काट सकते हैं दो या तीन बार में। उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे लगे और जो ख़राब भिंडी है उसको भी आप आसानी से निकाल सकते हैं। दूसरा मेरा टिप्स नहीं है, आपको मैं यहाँ पे हेयर स्टाइल बताना बताऊँगी रबड़ की ही हेल्प से। बहुत ही आसानी इस तरीके से ना पीछे से बालों को राउंड करिए और बीच में क्लचर लगा दिए। क्लचर मैंने पहले से एक रबड़ लगा चुका है। आप देखिए क्लचर लगाने के बाद ना उसी रबड़ को आपको इस तरीके से जूड़े के ऊपर लगा देना है और ऊपर से कुछ इस तरीके से ओपन कर देना है। बहुत ही खूबसूरत लगता है, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। फ्रेंड चलिए बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। अगला टिप्स है मेरा इस तरह से जिप को लेकर। अक्सर बच्चे क्या होते हैं कि पैंट पहनते हैं ना तो बहुत लोगों की प्रॉब्लम होती है ना, जिप ना जो है वो सड़क के नीचे आ जाती है और बच्चे परेशान हो जाते हैं। बार बार जिप को बंद करते हैं तो बार बार वो नीचे आ जाती है तो बहुत दिक्कत होती है। तो ऐसा क्या करें कि वो ऐसा प्रॉब्लम ना आए उन लोग के साथ। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे भी रबड़ का इस्तेमाल करना है। रबड़ को कुछ इस तरीके से फंसा देना है, मतलब जो जिप होती है ना उसमें एक होल होता है, उसमें आप रबड़ को लगा दीजिए, ठीक है। देखिए मैंने यहाँ पे लगा दिया। जब भी आप पहनाए ना तो इस तरीके से रबड़ को बंद करने के बाद ना मेरे मेरे जीन्स में यहाँ पे ना तीन बटन दिया हुआ है, किसी किसी में एक ही होता है। तो इस तरीके से रबड़ को लगा देंगे ना तो जिप वो नीचे सरक के नहीं आएगी और बच्चे भी परेशान नहीं होंगे। आई होप आप लोग को टिप्स अच्छी लगी। चलिए बढ़ते अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स अगला टिप्स है मेरा इस तरह से चॉपिंग बोर्ड का लेकर। चॉपिंग बोर्ड का हम सब अपने किचन में यूज करते हैं। जब उस पर सब्जियां काटते हैं ना तो हमारी चॉपिंग बोर्ड की हालत कुछ इस तरीके से हो जाती है, कोई इधर से उधर डांस करने लगती है।
तो हमें सब्ज़ी काटने में बहुत दिक्कत होती है। तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे भी आप रबड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से आपको रबड़ लेना है और चॉपिंग बोर्ड में कुछ इस तरीके से किनारों पे लगा दीजिए। देखिए दोनों तरफ मैंने इस तरीके से लगा दिया है। अब रबड़ से क्या हुआ ना, बहुत ही अच्छी ग्रिप बन जाएगी इस तरीके से, और जब आप सब्जियाँ ना बहुत आसानी से काट सकते हैं, इधर उधर हिलेंगी नहीं। तो ये टिप्स भी बहुत ही कमाल की है, आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा जब भी सब्जियाँ काटें। तो चलिए बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स अगला टिप्स है मेरा इस तरह से चश्मे को लेकर। चश्मे का यूज़ तो हम सब करते हैं, बड़े करते हैं, बच्चे भी करते हैं, लेकिन आजकल तो बच्चों को ही ज़्यादा चश्मा लग जाता है क्योंकि वो टीवी मोबाइल ऐसा यूज करते हैं कि आँखें ख़राब हो जाती हैं, डिस्टर्ब होती हैं। तो कभी-कभी क्या होता है वो बच्चे चश्मा पहनते हैं और नीचे जब सर झुकाते हैं या खेलते हैं तो चश्मा गिर के टूट जाता है और हमारे ना काम भी बढ़ जाता है। चश्मे को बनवाओ फिर पैसे भी लगते हैं, समय भी लगता है। तो उस केस में आप क्या करें, इस तरीके से ना रबड़ लीजिए और दोनों तरफ में इस तरीके से आप लगा दीजिए। उसके बाद आप बच्चों को पहनाएंगे ना तो बिल्कुल भी इधर उधर सरकेगा नहीं, गिरेगा नहीं इस तरीके से। तो आई होप आप लोग को टिप्स अच्छी लगी हुई। चलिए बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स अगला टिप्स है मेरा इस तरह से बॉटल को लेकर। बॉटल का यूज़ तो हम सब अपने घर में करते हैं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हम बॉटल खरीद के लाते हैं और कुछ ही टाइम बाद ना उसकी ग्रिप जो ख़राब हो जाती है, मतलब कि उसमें से पानी चूने लगता है और हमें फिर से नई बोतल यूज करनी पड़ती है। लेकिन हम कहीं उसको कैरी भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसमें पानी चूता है। तो उस केस में भी आप रबड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से रबड़ लगा देंगे ना उसके बोतल पे, उसके माउथ के पास, तो जो उसकी ग्रिप है ना बहुत अच्छी बनेगी और पानी बिल्कुल भी एक बूंद भी नहीं गिरेगा। इस टिप्स को ट्राई करिएगा, बहुत ही इफेक्टिव है ये। चलिए बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स रबड़ के इतने सारे मैंने यूज बताए हैं, लेकिन रबड़ को हम कैसे सेफ रख सकते हैं ये भी जान लीजिए। अक्सर क्या होता है कि रबड़ को हम इस तरीके से इकट्ठा करके किसी डब्बे में रखते हैं ना, तो थोड़ा सा भी उसमें एयर लेता है ना तो रबड़ जो है ना चिट चिट करने लगता है और ख़राब होने लगता है। तो उस केस में आप क्या करिए, इस तरीके से आपके पास कोई भी टेलकम पाउडर है तो इस तरीके से रबड़ में लगा दीजिए और उसको एयर टाइट डब्बे में बंद करके रखिए। देखिए कुछ इस तरीके से चिपकने लगता है, तो वो चिपकेगा नहीं, ख़राब नहीं होगा। आई होप आप लोगों को टिप्स अच्छी लगी हो, तो इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स अगला टिप्स है मेरा इस तरह से झाड़ू को लेकर। झाड़ू तो हम सब यूज करते हैं अपने घर में, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जब हम झाड़ू खरीद के लाते हैं ना, जो उसके फूल है ना वो सरक सरक के गिरने लगता है, नए नए में ही गिरने लगता है, बहुत दिक्कत होती है। तो आपको यहाँ भी रबड़ का इस्तेमाल करना है। दो रबड़ ले लीजिए, टाइटली इसको दो तीन बार लपेट लीजिए और उसके बाद इसको नीचे इस तरीके से सरका के कर दीजिए, झाड़ू के ऊपर ही सरका देना है कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छी सी टाइट सी ग्रिप बन जाएगी। अब आपकी जो झाड़ू के फूल है ना वो सरक के नहीं गिरेंगे। आई होप आप लोग को टिप्स अच्छी लगी हो। बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। अगला टिप्स है मेरा इस तरह से कॉपी को लेकर। कॉपी का यूज़ तो सब करते हैं। अक्सर क्या होता है छोटे बच्चे जो होते हैं ना कॉपी पे लिखते हैं तो पेन से लिखते हैं तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर पेंसिल से लिखते हैं ना तो कभी-कभी क्या होता है कि हमारे पास रबड़ नहीं होता है और हमें इसे मिटाना होता है कोई भी चीज़, तो उस केस में हम क्या करें, बच्चों को आप क्या सिखाएं कि अगर ऐसा प्रॉब्लम हो तो क्या करें। आपको लेना है इस तरीके से रबड़ और पेंसिल आपने लिया है ना, उस पर इस तरीके से कई राउंड लपेट देना है। लपेटने के बाद आप देखेंगे हमारा घर पे ही रबड़ बन के रेडी हो गया। इस, इससे आप जब आप पेंसिल से लिखा हुआ मिटाएंगे ना तो बहुत ही अच्छे से रिमूव हो जाता है। देखिए कितनी सफाई से। तो आप इस टिप्स को ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी टिप्स है। चलिए बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ।
फ्रेंड्स, अगला टिप्स मेरा इस तरह से मोबाइल को लेकर। हम लेडीज होती हैं कि kitchen में मोबाइल को हम यूज करते हैं, कुछ देखते रहते हैं, अपना काम भी हम करते रहते हैं। तब हम जब सरफेस पे इस तरीके से मोबाइल को रखते हैं ना तो वहाँ पे बार बार वो सरक जाता है, कुछ इस तरीके से बार बार गिर जाता है। तो उस केस में हम क्या करें कि हमारा जो मोबाइल है वो बार बार सरफेस से इस तरीके से सरके नहीं, तो आप रबड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए बहुत अच्छी ग्रिप बन जाती है, बिल्कुल भी सरकेगी नहीं। और इस तरीके से मार्केट में दस रुपये की स्टैंड में मिलती है, आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी टिप्स है, आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा फ्रेंड। चलिए बढ़ते हैं हम अगले टिप्स की तरफ। अगला टिप्स है मेरा इस तरह से नेल पेंट की शीशी को लेकर, या इसके जगह पे आपके पास कोई भी शीशी हो जो जिसका कैप जो है ना बहुत टाइट हो गया हो, बंद हो गया और वो खुलता नहीं है। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि कोई भी नेल पेंट की शीशी होती है जल्दी वो खुलती नहीं है, पूरा जाम हो जाती है वहाँ पे। तो आप उस केस में ना इस रबड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस टिप्स का आपको क्या करना है, उसके कैप पे लगा देना है रबड़ और बहुत अच्छी ग्रिप बन जाएगी। जब आप खोलेंगे ना तो बहुत ही आसानी से वो खुल जाएगी, कुछ इस तरीके से। चलिए बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। अगला टिप्स है मेरा इस तरह से बुक को ही लेकर। अक्सर क्या होता है कि बच्चे हों या बड़े हों, इस तरीके से बुक को हम ओपन करते हैं, ठीक है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है इस तरीके से बहुत लोग की आदत होती है ना इस तरीके से पेज को करने की, लेकिन क्या होता है कि पेज जब नया होता है या चिपका होता है ना तो वो इस तरीके से आसानी से पेज निकलता नहीं है। उस केस में हम क्या कर सकते हैं, आपको लेना है रबड़ और इस तरीके से ना एक या दो राउंड लगा लीजिए, बहुत बहुत ज़्यादा टाइट नहीं लगाना है। और इस तरीके से जब आप करेंगे ना तो बहुत ही आसानी से जो आपका पेज है ना बहुत आसानी से निकलेगा। देखिए छोटी सी टिप्स है लेकिन बहुत ही काम की है, आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये टिप्स अच्छी लगी हो। चलिए बढ़ते हैं हम अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स, अगला टिप्स है मेरा इस तरह से बर्तन को लेकर। अक्सर क्या होता है कि कभी-कभी हम कोई सब्जी या कोई भी डिश वगैरह ना हम बड़े बर्तन में रख देते हैं और सोचते हैं कि छोटे चम्मच से ही निकाल लें, लेकिन एक प्रॉब्लम तब आती है जब छोटा चम्मच का आप यूज करेंगे तो कुछ इस तरीके से उसमें गिर जाती है और सब्जी हो या दाल उसी में डूब जाती है। तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, इस टिप्स को यूज कर सकते हैं। आपको लेना है रबड़ और चम्मच पे कुछ इस तरीके से आप कई बार लगा दीजिए राउंड राउंड करके, ठीक है। अब देखिए बहुत ही अच्छी ग्रिप बन जाएगी। अब ये चम्मच जो है ना बिल्कुल भी अंदर नहीं जाएगी। आपकी इस टिप्स को अपना सकते हैं, बहुत ही अच्छी टिप्स है, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स, अगला टिप्स है मेरा इस तरह से पैरों में दर्द को लेकर। अक्सर क्या होता है कभी-कभी हमारे पैरों में दर्द होने लगता है, ज़्यादा चलने की वजह से या टाइट जूते पहनने की वजह से हमारी उंगलियों में भी दर्द आता है। फ्रेंड्स, उससे पहले मेरी वीडियो अगर आपने यहाँ तक देख ली है तो ज़रूर आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और लोगों को भी शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
मैं ऐसी यूजफुल वीडियो लाती रहती हूँ और पैरों के दर्द का बहुत ही अच्छा तरीका मैंने इससे पहले वीडियो अपलोड किया है, आप जाके नहीं देखें तो ज़रूर से देखिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से अगर आपको ऐसी प्रॉब्लम है ना तो आप एक रबड़ ले लीजिए और पैरों में कुछ इस तरीके से उंगलियों के पास लगा दीजिए और उस उंगलियों को ना कुछ इस तरीके से अंदर की तरफ पुश करिए, ठीक है, ओपन करिए, क्लोज करिए। तो इससे क्या होगा ना, आप नोटिस करेंगे ना आपके पैरों का जो दर्द है ना बहुत जल्दी आराम मिल जाएगा। आप चाहें तो इसके जगह पे ना दो तीन रबड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं थोड़ी देर के लिए। देखिए इस तरीके से मैं आपको लगा के दिखा देती हूँ कि मैं दो तीन रबड़ लगा के बहुत ही आराम मिलता है इस तरीके से। देखिए दो तीन रबड़ लगा देंगे ना तो बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। मैंने रस्सी से भी बांधने का टिप्स जो है वो शेयर किया हुआ है, वो भी बहुत ही इफेक्टिव है, सेकंड भी नहीं लगता, आपके पैरों का दर्द गायब हो जाता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको टिप्स अच्छी लगी। तो मिलते हैं एक नए यूजफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।